हेलो एवरीवन, मैं आज आप लोगों के साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ कि फर्स्ट जॉब कैसे चुना जाता है, ठीक है। जब मैं एक स्टूडेंट था, मैं क्वालिफाई किया था और मैं भी फर्स्ट जॉब हंट कर रहा था, इसको जॉब हंटिंग बोलते हैं बेसिकली। तो वो एक बहुत ही डिफिकल्ट डिसीजन होता है और वहाँ पे हमें किसी की गाइडेंस चाहिए कि कोई बताए कि भाई ये ये पैरामीटर सबसे इंपॉर्टेंट है, इस पे ज़्यादा फोकस करो पहला जॉब चुनते वक्त। तो मैं आज तुम लोग के साथ मेरी इतने मतलब जो एक्सपीरियंस रहा है जॉब का, फिर मेरी ओवरऑल जो नॉलेज है, मैं अपनी तरफ से तुम लोग के साथ कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स डिस्कस कर रहा हूँ। ये टिप्स तुम्हारे लिए काफ़ी यूजफुल साबित होगी। तुम खुद इसके बारे में सोचो, तुमको लगेगा कि जो मैं बोल रहा हूँ सही बोल रहा हूँ। फिर भी पर्सन टू पर्सन क्या है कि लोगों के गोल्स अलग-अलग होते हैं, हर किसी को जॉब से अलग-अलग चीज़ें चाहिए होती है। तो उस लिहाज से क्या है कि अलग-अलग लोगों का थोड़ा अलग-अलग हो सकता है इसके ऊपर थॉट। मेरा जो थॉट है वो मैं डिस्कस कर देता हूँ, ठीक है, कि फर्स्ट जॉब कैसे चुनना चाहिए। ओके, सबसे इंपॉर्टेंट है, पहला पॉइंट है पैराडाइम। पैराडाइम का मतलब होता है ये सोच आपको अपने दिमाग में रखनी है, ये एटीट्यूड आपको रखना है। जब आप पहला जॉब चुनते हो तो उसी दिन आप सोच लो कि इस जॉब से जब मैं निकल के सेकंड जॉब में जाऊंगा, इंटरव्यू देने जाऊंगा, तब मेरे को फायदा होगा कि नुकसान होगा। ये अगर सोच रहेगी ना तो बेहतर रहेगा। हम लोग अपने पूरे जो करियर होता है ना हमारा, मतलब समझ लो चालीस साल का करियर है, पच्चीस साल की उम्र में तुम्हारा जॉब लगता है, पैंसठ तक तुम रिटायर होते हो, या बाईस से अट्ठावन साल, जो भी ऑलमोस्ट चालीस साल का करियर, इसमें कम से कम भी हम लोग चार जॉब तो चेंज करते ही करते हैं। और पहला जॉब तो बहुत जल्दी चेंज होता है, दो साल तीन साल के अंदर ही हो जाता है। तो जब तुम पहले जॉब में जा रहे हो तो ये सोचो कि सेकंड जॉब में क्या होगा जब तुम यहां से निकल लोगे, ठीक है, और सेकंड जॉब के लिए इंटरव्यू देने जाओगे तो तुम्हें फायदा होगा कि नुकसान होगा। That is a very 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 important paradigm, इसको अपने दिमाग में जरूर रखना। घुसते वक्त ही निकलने का भी सोच के चलो, इसमें कोई अनएथिकल बात नहीं है। हम लोग जॉब करते हैं because of our own work satisfaction, our career, our life, money, सब चीज़ के लिए। तो इसमें कोई अनएथिक बात नहीं है कि मैं एक नौकरी छोड़ के दूसरी नौकरी पे जा रहा हूँ। बात इंपॉर्टेंट ये कि पहली नौकरी जब मैं करता हूं तो मुझे पहले से ही सोचना पड़ेगा कि जब मैं दूसरी में जाऊंगा तो मुझे इंटरव्यू, जब सेकंड इंटरव्यू में बैठूंगा सेकंड जॉब के, तो वहां फायदा होगा कि नुकसान। मेरा फर्स्ट पैरामीटर मैं आपको बताऊंगा, फर्स्ट एकदम सबसे पहला, हमेशा रिनाउंड कंपनी को आप चुनें। रिनाउंड कंपनी मतलब जिसके बारे में लोग जानते हैं, लोग समझते हैं, ठीक है। अब देखो मैं एक एग्जांपल देता हूं। I have worked in KPMG, ठीक है। केपीएमजी का नाम किसने सुना है? जो लोग CA फ्रेटर्निटी में हैं या थोड़े से और बढ़ा दो, बस इसी के अंदर केपीएमजी का नाम पॉपुलर है। लेकिन अगर मैं तुमको कहता कि मैं रिलायंस में काम किया हुआ हूं या आईटीसी में काम किया हूं या ब्रिटानिया में काम किया हूं, हर कोई नाम जानता है। जब आप एक कंपनी में जॉब करते हो ना तो it's not just money, job के साथ पैसे के अलावा एक और चीज आपको मिलती है, वो है ब्रांड। आपको ब्रांड मिलता है, ठीक है। लोग, आपके परिवार वाले, आपके दोस्त, वो सब हर जगह यही बोलते हैं कि भाई हमारा जो ये बंदा है वो यहाँ काम करता है, इस जगह काम करता है। तो that brand sticks to you कि तुम किस कंपनी के साथ जुड़े हुए हो, वो तुम्हारी ब्रांड वैल्यू बन जाती है। अगर आज तुम रिलायंस में काम करोगे तो तुम्हारी ब्रांड वैल्यू रिलायंस जैसी हो जाती है, समझ रहे हो। इन योर फैमिली, तुम्हारे परिवार वाले भी तो कहीं ना कहीं बोलेंगे ना कि भाई हमारा जो, हमारी जो बेटी है, हमारा बेटा है, वो यहाँ काम करता है, नहीं करता है। तो that recognition is very important.
क्या सिर्फ ये रिकॉग्निशन हमारे परिवार वालों के लिए? No no no, second job के लिए। जब आप सेकंड जॉब पे जाओगे, जो वहाँ इंटरव्यूअर बैठा होगा, जब आप दूसरी जॉब अपनी पकड़ोगे तो वो देखेगा कि भाई पहले आप कहाँ काम किए हो, और अगर वहाँ पे तुम एक रिनाउंड कंपनी में काम किए हो जिसका नाम ऑलरेडी उसका सुना हुआ है, तो उसको इमीडिएट कॉन्फिडेंस आ जाएगा तुम्हारे ऊपर, ठीक है। नौकरी में ऐसा होता है ना कि इंटरव्यू के भी पहले ही ऑलमोस्ट 80% डिसाइड हो जाता है कि बंदे को हम लोग लेंगे कि नहीं लेंगे। ये पहले ही डिसाइड हो जाता है तुम्हारे सीवी लेवल पर, जब तुम्हारा सीवी या रेज्यूम उन वो देखते हैं तो उसमें कंपनी का नाम बहुत मैटर करता है कि आप पहले कहाँ काम किए हो। It is always better to work in a renowned company. अच्छा, रिनाउंड में भी अलग हो सकता है कि बहुत रिनाउंड, लेस रिनाउंड चलेगा, उसके लिए मेरा दूसरा पॉइंट है। मेरा सेकंड, इसको तो लोग इग्नोर करते हैं फर्स्ट जॉब के वक्त ना, लोग इसको इग्नोर करना चाहते हैं, बोलते हैं, पैसा मायने रखता, ये तो फर्स्ट जॉब है, मैं मोक्ष के लिए कर रहा हूँ या मैं प्रोफाइल बनाने के लिए कर रहा हूँ। एकदम वहम है आपका, प्रोफाइल बाद में आता है, पहले आता है सैलरी। याद रहे सैलरी मैटर्स अ लॉट। जब आप पहला जॉब छोड़ के दूसरे जॉब में जाओगे ना, तो आपकी सैलरी डबल ट्रिपल जल्दी से नहीं होने वाली। वो देखेंगे पहले आपकी क्या सैलरी थी, उस पर थर्टी परसेंट का हाइक कर देंगे। सपोज पहले अगर तुम्हारा पैकेज छह लाख था तो उस पर थर्टी परसेंट हाइक कर लो, एक लाख अस्सी हजार, आठ लाख का पैकेज मिलेगा, रफली वही होता है। तो पहला जॉब का पैकेज कोशिश करना चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा अमाउंट का हो, तो उससे कंपाउंडिंग इफेक्ट आएगा। जब वो सेकंड थर्ड जॉब में जाओगे ना, वो बहुत जोर से बढ़ेगा। तुम्हारी लाइफ 200 साल तो होने वाली नहीं है, तुमको अल्टीमेटली 60 साल तक तो रिटायर करना ही पड़ेगा ना, जॉब से तो रिटायरमेंट 60 साल में हो जाएगा, तो उसी टाइम का तुमको मैक्सिमम निकालना है। तो फर्स्ट जॉब का जो पैकेज है इट मैटर्स अ लॉट। मैं सैलरी को प्रोफाइल के भी ऊपर वैल्यू देता हूँ, ठीक है। तो सैलरी बहुत मैटर करती है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट है ये, ओके। अ, अगर मान लो कि तुम्हारे पास ऑफर आया है दो अलग-अलग कंपनियों से, एक कंपनी ज़्यादा रिनाउंड है, एक लेस रिनाउंड है, पर लेस रिनाउंड वाला रिनाउंड है, मतलब लोग जानते हैं उसके बारे में, पर आपको पैसा ज़्यादा दे रहा है, always go for the second one, ठीक है। मतलब मैं रिनाउंड कंपनी में जाना चाहता हूं, पर उसके लिए मैं अपना पे पैकेज या सैलरी एकदम कुर्बान नहीं कर दूंगा। You getting my point? अगर आपको थोड़ा सा लेस रिनाउंड कंपनी मिलता है, पर लोग जानते हैं, नाम लोगों ने सुना है, ठीक है, तो उसमें ज्यादा पैसा मिल रहा है, you should go for it. Money matters, okay. हम पैसे के लिए जॉब करते हैं, और फिर एक बार जिस पैकेज में घुस जाते हो ना, तुमको उसी लेवल का रैंकिंग रह जाता है, तुम फिर जल्दी से अपर लेवल से माइग्रेशन तुम्हारा बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा। थर्ड, अब अक्सर लोग क्या है इसको फर्स्ट बना देते हैं कि मेरे को प्रोफाइल क्या मिल रहा है, एंड, uh, कुछ कुछ प्रोफाइल्स होते हैं जो लोगों के दिमाग में ऐसे चिपक जाते हैं कि मैं तो भाई इसी पर्टिकुलर प्रोफाइल में जॉब करूंगा, ठीक है, मैं एचआर में जॉब करूंगा, मैं Tax में जॉब करूंगा, मैं अकाउंट्स में करूंगा, मैं फाइनेंस में करूंगा। ये प्रोफाइल लोगों के दिमाग में चिपक जाता है, और ये कोई नई बात नहीं है।
जब हम लोग पढ़ाई करते हैं ना तभी से होता है। जैसे मैं जब आईआईटी जॉइंट एंट्रेंस की तैयारी कर रहा था इलेवन ट्वेल्व में, तो मेरे को लगता था अगर आईआईटी बने तब तो इंसान है, अगर आईआईटी नहीं बने तो दुनिया में मेरा कोई वजूद ही नहीं रहेगा। तो I am not an IIT, मैंने इंजीनियरिंग की ही नहीं, मैं तो कॉमर्स में आ गया, मेरा अच्छा खासा वजूद भी है। तो ये लोगों के साथ चिपक जाता है। जो लोग आईएएस की तैयारी करते हैं उनको लगता है अगर आईएएस नहीं मिला ना तो कोई फायदा ही नहीं है, हम आईपीएस आईएफएस बन के कोई फायदा नहीं है। तो ऐसे कितने लोग होते हैं जो यूपीएससी सिविल सर्विसेज में लोअर रैंक ला के आईएएस के अलावा कुछ और उनको मिल जाता है, but they don't get satisfied with it, वो फिर वही आईएएस की तैयारी करते रह जाते हैं, करते रह जाते हैं कई साल तक, ठीक है। तो ये सब झूठे जो लेबल्स हैं ये हटाओ, don't stick in a particular profile. मैं आपको एक बात बता देता हूं अपने एक्सपीरियंस से, जितना आप पढ़ाई कर रहे हो ना आप जो डिग्री पाने के लिए, उसका महज टेन परसेंट आपको आगे जॉब में यूज होगा। हर जॉब तुम्हारे लाइफ में तुम कम से कम भी चार बार तो जॉब चेंज करोगे, मैं मिनिमम बोल रहा हूं, दस भी हो सकता है, दस बार भी। हर जॉब में जो काम करना पड़ता है ना वो एक डिफरेंट प्रोफाइल होता है, नाम से फर्क नहीं पड़ता। अगर तुम अकाउंट्स फाइनेंस में भी काम कर रहे हो ना, तो एक कंपनी में अकाउंट्स फाइनेंस में अलग तरह का पूरा सीन था, दूसरे में एकदम अलग तरह का सीन था। तो every time you work in a different company it's totally a new thing, पूरा आपको हैंड्स ऑन वापस से सीखना पड़ता है। प्रोफाइल का लेबल उतना मायने नहीं रखेगा। और कई बार तो क्या होता है, प्रोफाइल को समझना इज वेरी हार्ड। ये रेड लाइन देख रहे हो जो मैंने लिख के दिया है, प्रोफाइल को समझना इज वेरी डिफिकल्ट। क्या होता है, आप जब तक घुस नहीं जाते उस कंपनी में और काम चालू नहीं कर देते, आपको नहीं पता चलेगा कि एग्जैक्टली आपका प्रोफाइल क्या है। क्योंकि फाइनेंस डिपार्टमेंट बहुत बड़ा है, उसमें पचासों तरह के अलग-अलग काम होते हैं, आप कौन सा वाला काम कर रहे हो। अकाउंट्स डिपार्टमेंट बहुत बड़ा है, टैक्स डिपार्टमेंट बहुत बड़ा है, इंजीनियर्स लोग तो जितने भी होते हैं वो प्रोडक्शन में जाते हैं, तो क्या इसका मतलब वो आगे कभी उठेंगे नहीं क्या? प्रोफाइल मैटर करता है, पर प्रोफाइल के लिए don't compromise salary. Okay, I explain it to you further, मेरी बात को ध्यान सुनना। स्टूडेंट्स लोगों को ये जब वो क्वालिफाई करते हैं उनको डर ही लगता है कि मैं अगर किसी एक प्रोफाइल में गया तो मेरे को लेबल लगा दिया जाएगा और मैं फिर लाइफ लॉन्ग उसी में घूमता रहूंगा। सर ऐसा नहीं होता। बड़े-बड़े कंपनी के जो सीईओज आप देखोगे ना, उनमें से कोई अकाउंट्स डिपार्टमेंट में ज्वाइन किया था, कोई ज्वाइन किया था फाइनेंस में, कोई टैक्स में, कोई ऑडिट में ज्वाइन किया था। बड़ी कंपनियों में एक ऑडिट डिपार्टमेंट भी होता है, कोई ऑडिट में ज्वाइन किया था, कोई मार्केटिंग में ज्वाइन किया था, मार्केटिंग में, और कोई तो इंजीनियर था जो प्रोडक्शन में ज्वाइन किया था। Those people also become CEO. हर डिपार्टमेंट के बंदे कंपनी के टॉप मैनेजेरियल सर्कल में जा सकते हैं, सीईओ बन सकते हैं, एनीबडी, हर डिपार्टमेंट का, एचआर छोड़ के, क्योंकि मुझे एचआर को मैंने जल्दी से देखा नहीं, पर एचआर भी हो सकता है, ठीक है। तो अलग-अलग डिपार्टमेंट से भी लोग सीईओ में जाते हैं। तुमको सोचना तो यही है कि एक ना एक दिन, आज से दस साल बाद या शायद पंद्रह बीस साल बाद तुम कंपनी के टॉप मैनेजेरियल लेवल पे जाना चाहते हो, वो किसी भी डिपार्टमेंट से जा सकते हो, ठीक है। कोशिश ये करना कि प्रोफाइल जो मिले वो एकदम स्पेशलाइज्ड प्रोफाइल नहीं हो, वो थोड़ा सा ये क्या बोलते हैं, वर्सेटाइल टाइप का प्रोफाइल हो। Always choose a profile which is more versatile, जो जिसमें लगे कि हाँ इसमें अलग अलग तरह काम होगा, सुनने में और बताने में लोगों को कन्वीनियंट रहे, ठीक है। तो प्रोफाइल के लिए मैं आपको क्लियर बता रहा हूँ, पहले जॉब में तो स्पेशली प्रोफाइल उतना मैटर नहीं करता, बिकॉज क्या होता है ना, पहले जॉब के बाद दो साल के बाद ही जब ट्रांजिशन होता है तो आपका सेकंड जॉब जो है वो they give you a chance कि पहले आप ये काम किए कोई बात नहीं, अब ये ट्राई ट्राई कर लो, एक प्रोफाइल सूट नहीं किया तो आप चेंज कर सकते हो अपना प्रोफाइल। तो पहले जॉब में प्रोफाइल उतना रेलेवेंट नहीं रहता, वो सेकंड जॉब में आप चेंज कर सकते हो, ठीक है। All said and done, I want to tell you, हर इंसान का जॉब से एक अलग एक्सपेक्टेशन होता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको एकदम एक पर्टिकुलर प्रोफाइल में ही मज़ा आता है, भले उन्हें पैसा कम मिले। अगर तुम उस टाइप के हो कि तुमको एक पर्टिकुलर टाइप के वर्क में ही ज़्यादा मज़ा आता है, even if you get low salary, then तो you always go for profile. आपके लिए प्रोफाइल फिर टॉप पे होना चाहिए, फिर आपके लिए रिनाउंड कंपनी या सैलरी कोई मैटर नहीं करती, ठीक है। मैं जनरल बता रहा हूँ, ओके। नेक्स्ट, लोकेशन। लोकेशन बहुत मैटर करती है in your entire career of 40 years. Career का जो पूरा ट्रेजेक्ट्री बनेगा तुम्हारा एकदम एक्सपोनेंशियल ग्रोथ, उसमें लोकेशन बहुत मैटर करता है, ठीक है। आ, हम लोग की जो करंट लोकेशन है, ज़्यादा चांसेस होते हैं कि जो हम लोग को दूसरा तीसरा जॉब मिलेगा वो उसी लोकेशन की कोई कंपनी से मिले, ये ज़्यादा चांसेस है, बिकॉज आपका जो प्रोस्पेक्टिव एम्प्लॉयर रहेगा, नया एम्प्लॉयर या सेकेंड एम्प्लॉयर, वो ज़्यादातर यही चेष्टा करता है कि उसको उसके इलाके के लोकेशन से जो सेट बंदा है वही काम पे मिल लग जाए। तो अपने करियर में आप फर्स्ट जॉब एक ऐसे लोकेशन में चुनना जहां मैक्सिमम कंपनीज हो और जहां बेस्ट कंपनीज हो, ताकि आपका माइग्रेशन बहुत क्विकली हो सके, इंटरव्यू देना भी आसान हो जाता है, और जो नया एम्प्लॉयर होता है प्रोस्पेक्टिव, वो पिक भी अपने करंट लोकेशन से ही ज़्यादा पसंद करेगा। उसको मालूम है कि एक बंदा आ रहा है वो ऑलरेडी इस इलाके में सेट है। सपोज आप बैंगलोर में काम कर रहे हो, ओके, तो बैंगलोर में your first job is there and Bangalore has lot of companies and the best of companies, okay. They will generally want to hire somebody from Bangalore because boss क्या चाहता है, कंपनी क्या चाहती है, कंपनी चाहती है कि आप आते ही फर्स्ट डे से बढ़िया परफॉर्मेंस देना चालू कर दो। वो वही बंदा कर सकता है जो ऑलरेडी उस जगह में अपना घर बसा रखा है, जो सेट है, ठीक है, बिकॉज उसको फिर से सेट करना नहीं पड़ता है। तो सेकंड जॉब वगैरह में लोकेशन बहुत हेल्पफुल रहता है। You always go for a location जहां मैक्सिमम कंपनीज और बेस्ट कंपनीज रहे, ठीक है। मेरा एक आफ्टर ज्वाइनिंग थॉट बस लास्ट में, आ, ये जो मेरे आइडियाज़ हैं ये मेरे अपने आइडियाज़ हैं, और जॉब में जब आप ज्वाइन कर लोगे तो जॉब में ना लाइफ बहुत अप एंड डाउन वाली होती है। मैंने बहुत एक्सपीरियंस किया, अप्स एंड डाउन्स, बहुत टेंशन होता है। तो एक किताब है, ये किताब अगर मौका पड़े तो खरीद के पढ़ सकते हो, सस्ती किताब है, जैक वेल्च की है विनिंग। जैक वेल्च जो है ये अमेरिका की एक बहुत बड़ी कंपनी है जीई ग्रुप, उसके चेयरमैन रह चुके हैं, ठीक है, ही इज रिटायर्ड ऑलरेडी, उनका दो तीन बार चेयरमैन और चेंज हो चुका है। तो इन्होंने किताब लिखी थी विनिंग, कि जॉब में बेसिकली इंसान जीतता कैसे। तो जब एक बार जॉब में घुस गए तो वहाँ पर जाके क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, जिससे तुमको पता च-, मतलब तुम्हारा ग्रोथ हो सके, तुम राइट डायरेक्शन में मूव कर सको। बहुत अच्छी किताब है, बहुत ही अच्छी, तुमको मतलब जॉब वर्क एनवायरनमेंट के बारे में बहुत कुछ आइडिया मिलेगा, ठीक है। तो माय, अ, मतलब मेरे टॉप तीन parameters for choosing the first job is, number one is renowned company, because पहले से सोच लो कि एक दिन इस कंपनी को छोड़ूँगा तो सेकंड इंटरव्यू में जाऊँगा तो वहाँ वो लोग देखेंगे कि मैं किस कंपनी में काम किया हूँ। पैसा बहुत मैटर करता है, लेस रिनाउंड चलेगा, पर रिनाउंड होना चाहिए पर लेस भी चलेगा, provided they're giving me more package. Profile third है, क्योंकि फर्स्ट जॉब है, I will have opportunity in life to change my profile. ऐसा नहीं कि मैं प्रोफाइल बदल नहीं पाऊँगा। एक बंदा जो ऑलरेडी दस साल काम कर लेता है ना कोई पर्टिकुलर प्रोफाइल में, उसके लिए प्रोफाइल चेंज करना मुश्किल होता है, पर जिसने एक या दो साल काम किया किसी प्रोफाइल में, उसके लिए प्रोफाइल चेंज करना is not a big deal. And वैसे भी if you are a fresher, तुम जस्ट क्वालिफाइड हो, तो तुम्हारा सीवी दो तीन साल तक तो पोर्टल्स पे और मार्केट में सर्कुलेट होता ही रहेगा, तुम्हारे पास विभिन्न तरह के अपॉर्चुनिटीज आते ही रहेंगे। तो फर्स्ट जॉब में आप प्रोफाइल में कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लोकेशन, ये मेरे लिए फोर्थ क्राइटेरिया है, ओके। लोकेशन मैं बोल रहा हूं वो प्रेफर करो जहाँ से आपको सेकंड थर्ड जॉब आसानी से पिक हो जाए। आपका जो नेक्स्ट बॉस रहेगा ना, प्रोस्पेक्टिव एम्प्लॉयर, वो बेसिकली आपके करंट लोकेशन को ही प्रेफर करेगा, वो उसी इलाके के बंदे को चुनना चाहेगा, ठीक है। तो आप हॉटस्पॉट्स अपने लिए खुद डिसाइड कर लो। If you want a global career also, वो भी अच्छी बात है। आई हैव सीन मैनी, मतलब मेनी ऑफ माई फ्रेंड्स जो मिडल ईस्ट में चले गए थे काम करने के लिए पहले बिग फोर वगैरह में, उनको हाई पैकेज मिला and then they came back to India and join the big four only in Indian branch, okay. तो आप ग्लोबल करियर चाहते हो तो आप बाहर भी माइग्रेट कर सकते हो, मतलब कोई इसमें दिक्कत नहीं है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि how comfortable you are with this. तो मेरा, अ, जो भी इस पे थॉट्स था वो मैंने आप लोग के साथ शेयर किया। I hope you fi-, uh, you consider it before picking a job. You may have your own different aspirations, तो आप उसके हिसाब से भी जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सब्जेक्टिव इशू है, पर मैं सोचा कि मैं अपनी तरफ से इसमें आप लोगों को गाइड कर सकूँ। Thank you.